हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे YouTube channel cooking and home decor में स्वागत है। दादी-नानी माँ के टिप्स जिनका प्रयोग करके हम खाने को और स्वादिष्ट बना सकते हैं। नंबर एक, चटनी पीसने के बाद कई बार उसका रंग काला पड़ जाता है और जब हम उसे फ्रिज में रखते हैं तो वह और भी काली हो जाती है। इसलिए चटनी बनाते समय उसमें एक चम्मच दही डाल दें, इससे चटनी का रंग जैसा है वैसा रहेगा। नंबर दो, कई बार सेब को काट कर रखने पर थोड़ी देर बाद वह काला पड़ जाता है। सेब को फ्रेश रखने के लिए और वह काला ना पड़े, इसके लिए आप कटे हुए सेब के टुकड़ों को ठंडे पानी में नमक और नींबू डालकर उसमें डालकर निकाल लें। ऐसा करने से सेब काफ़ी टाइम तक फ्रेश रहेंगे। नंबर तीन, लहसुन को आसानी से छीलने के लिए लहसुन की कलियों को थोड़े टाइम के लिए गर्म पानी में डाल दें। फिर कुछ देर बाद जब आप लहसुन छीलेंगी तो बिना किसी मेहनत के सिर्फ ऊपर का हिस्सा काटने से ही पूरा छिलका निकल जाएगा। नंबर चार, यदि आप भी किसी सब्जी को गैस पर रोस्ट करने वाली हैं तो उस पर थोड़ा तेल लगा लें। ऐसा करने से सब्जी का छिलका आसानी से उतर जाएगा। नंबर पाँच, खाने में जब लाल मिर्च ज़्यादा हो जाए तो उसे कम करने के लिए ड्राई फ्रूट्स के पेस्ट का इस्तेमाल करें। काजू, मूंगफली, बादाम या नारियल का पेस्ट बनाकर कड़ी में इस्तेमाल करें। इससे आपकी डिश रिच भी नज़र आएगी। नंबर छः, पनीर बनाने के बाद जो दूध का पानी बचे उससे आटा गूँथें। रोटी पराठे बहुत स्वादिष्ट बनेंगे। नंबर सात, लौकी का हलवा बनाते समय अगर लौकी में मलाई डाल के भूने तो हलवा अधिक स्वादिष्ट बनेगा। नंबर आठ, अगर मिक्स वेज कटलेट बना रही हैं तो सब्जी उबालने के बाद जो पानी बचे उसे सूप में या फिर दाल पकाने में डाल दें। दाल बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। नंबर नौ, दही बड़े बनाते समय पीसी हुई दाल में थोड़ा दही मिला के फेंटें। दही बड़े अधिक स्वादिष्ट और मुलायम बनेंगे। नंबर दस, अंकुरित दालों को ज़्यादा समय तक फ्रेश रखने के लिए नींबू का रस मिलाकर फ्रिज में रखें।
नंबर ग्यारह, कचौड़ियाँ बनाते समय मैदे में थोड़ा सा दही डाल के गूँथें, कचौड़ियाँ सॉफ्ट और टेस्टी बनेगी। नंबर बारह, मूंग दाल के चिल्ले बनाते समय दाल में दो बड़े चम्मच चावल का आटा मिला दें, चिल्ले कुरकुरे बनेंगे। नंबर तेरह, देसी घी को ज़्यादा दिनों तक ताज़ा रखने के लिए उसमें एक टुकड़ा गुड़ और एक टुकड़ा सेंधा नमक डाल दें, घी ताज़ा बना रहेगा। नंबर चौदह, पेपर डोसा बनाते समय मिश्रण में दो चम्मच मक्के का आटा मिला दें, डोसे करारे बनेंगे। नंबर पंद्रह, नींबू का रस निचोड़ने के बाद छिलका फेंके नहीं, छिलके को किसी साफ बर्नी में डालती जाएँ, साथ में नमक भी डाल दें। बीच बीच में धूप में रख दें, कुछ ही दिनों में नींबू का अचार तैयार हो जाएगा। नंबर सोलह, पनीर या चीज़ कद्दूकस करते समय कद्दूकस पर थोड़ा तेल लगा लें, पनीर और चीज़ चिपकेगा नहीं। नंबर सतारह, सुबह गोभी की सब्जी बनानी है तो गोभी को रात में बड़े टुकड़ों में तोड़कर नमक के पानी में डालकर रख दें, गोभी के कीड़े निकल जाएँगे तथा गोभी सफ़ेद और खिली खिली बनेगी। नंबर अठारह, दूध या खीर जल जाए तो उसमें दो तीन पान के पत्ते डाल के गर्म करें, जलने की खुशबू चली जाएगी। नंबर उन्नीस, हरी सब्जियों को पकाते समय अगर एक चौथाई चम्मच चीनी मिला दें तो सब्जियों का रंग अच्छा रहता है। नंबर बीस, गोभी बनाते समय उसमें दो चम्मच दूध और नमक मिला दें तो गोभी का रंग सफ़ेद ही रहता है। नंबर इक्कीस, आटा गूंथने के बाद उसमें थोड़ा सा तेल लगा दें तो वह मुलायम बना रहता है। नंबर बाईस, अगर आप डेजर्ट खीर या कस्टर्ड बना रही हैं तो भारी तले का बर्तन इस्तेमाल करें, इससे बर्तन जलेगा नहीं और डेजर्ट का टेस्ट भी बढ़ेगा। नंबर तेईस, अगर आप डेजर्ट में क्रीमी टेक्सचर चाहती हैं तो फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल करें। नंबर चौबीस, चावल में एक टीस्पून ऑयल और कुछ बूंदे नींबू की रस की मिलाने से वह पकने के बाद भी खिलखिले रहेंगे।
नंबर पच्चीस, मेथी की कड़वाहट हटाने के लिए थोड़ा सा नमक डालकर उसे थोड़ी देर के लिए अलग रख दें। नंबर छब्बीस, एक टीस्पून शक्कर को भूरा होने तक गर्म करें। केक के मिश्रण में इस शक्कर को मिला दें। ऐसा करने पर केक का रंग अच्छा रहेगा। नंबर सताईस, आलू के पराठे बनाते समय आलू के मिश्रण में थोड़ी सी कस्तूरी मेथी मिला दें। पराठे इतने स्वादिष्ट होंगे कि हर कोई ज़्यादा खाना चाहेगा। नंबर अट्ठाईस, आटा गूंथते समय पानी के साथ थोड़ा सा दूध मिलाएँ। इससे रोटी और पराठे का स्वाद बदल जाएगा और वो बहुत मुलायम बनेंगे। नंबर उनतीस, मिर्च काटने के बाद अक्सर हाथों में जलन होती है। फ्रेंड्स, जब हम मिर्च, हरी मिर्च को काटते हैं तो जलन होने लगती है। ऐसे में जलन से बचने के लिए हाथों पर एलोवेरा जेल, शहद या दही लगाकर जलन को कम कर सकती हैं। तो ऐसे हम मिर्चों की जलन को कम कर सकते हैं।
नंबर तीस।
चिप्स बनाने के लिए आलू के पतले स्लाइस काट के इन्हें बर्फ़ वाले पानी में थोड़ी देर के लिए रख दें और उसके बाद फ्राई करें। नंबर इकतीस, आमलेट बनाने के लिए अंडा फेंटते वक्त उसमें एक दो चम्मच दूध मिला दें। इससे आमलेट सॉफ्ट और फ्लफी बनेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे टिप्स अच्छे लगे, लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखा है उनका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ।